देशबर के साथ साथ पुरे बिहार में सरकारी डॉक्टर के हर्ताल का व्यापक असर दिख रहा है। इसी कड़ी में सहरसा जिला अंतरगत सभी नीजी क्लिनिक के डॉक्टर हर्ताल पर बैठे हुए हैं जिस कारण जिले के तमाम नीजी क्लिनिक बंद हैं जिसे मरीजों को काफी परेशानी जहली पड़ रही है। इमर्जनसी छोड़कर बाकी ओवेडी को बंद किया गया है। कर रहे हैं सब बात को भी गंभीरता से देखने के बाद सरकार को इस संदर्ग में निर्णे लेना चाहिए। जल्दबाजी में उठाया गया कोई भी कदम सही नहीं होगा। सरकार के द्वारा एक अधिसुजना आई है कि अब आयलवेड के पोस्ट ग्रेजवेट सर्जरी करेंगे। इस मिक्सों पे थी खिचरी निती के बिरूद में पूरे भारत वर्ष में एक सुबद 6 वजे से शाम 6 वजे तक बंद का आवण आज किया गया है। इसी के तहट हम लोग बंद रखे हैं। इसमें हमारी सारी OPD सर्विस बंद हैं। सारे ओप्रेशन्स बंद हैं। सिर्फ एमर्जेंसी मरीज को देखा जाया है। क्या मांग है आप लोगे। हमारी मांग है कि मेडिकल साइंस को खिचरी साइंस से अलग कर दिया जाए। जो ऐलोपेथ हैं ऐलोपेथिक डॉक्टर्स हैं वो ऐलोपेथ का का काम करें। कि यह अंदुलन परदर्शन और मांगती जा रही है। डॉक्टर विजय शेंक। कितने वज़ तक आप लोग का यह अंदुलन है। सुवा छे वज़े से शाम छे वज़े तक आज में। सिर्फ आज तक लिए आज का है। किस कारण से आप लोग एस्ट्राइक हैं। आज हम पूरे भारत के सभी डॉक्टर लोग भारत सरकार के द्वारा जो मिक्सी पैथी या खिचरी पैथी का नवंबर में परमिशन दिया गया आज़वे डॉक्टर को उसके विरोध में आज परदर्शन और इस्ट्राइक की हुए है। क्या मांग तैक के सरकार गिए सरकार जो एडू में की परमिशन दे रहें। कि छिच्री पेथी की और जार है इसे बन्द करके एलोपेट को सर्जरी के लिए रखा जै और ऐएरवेट डॉक्टर को ऐड़वेट पेथी के लिए प्रविशन दिया जै जै क्या नाम है डोक्टर बिवास कुमारा